सु गाइस कैसे हो आप सब और आजकी इस वीडियो पे आप सब इक अब बहुत-बहुत स्वागत है और आजकी इस वीडियो पे मैं आपको बताओंग आप अपने कोई भी शाओ में स्मार्ट फून पे कैसे इस टेटस बार को मोट करके कस्टोम अप्लिकेशन को एड कर वा सक लाइक अपने फोन में उसकर रहे हैं, वाटसएप, फेस्बूक, इंस्टगरम, उन सारे के सारे अप्लिकेशन को कैसे आप इस स्टीटस बार पे लाइक से लगा सकते हो। सो कैसे लगाना है और कैसे अट करना है कस्टोम अप्लिकेशन को स्टीटास बार पे जानने के लिए इस वीडियो को आगेट तक जरूर देखना है सो उदाउट एनी मोवस्टिंग टाइम लेट्स के स्टार्टेट सो गैस अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती है और थोड़ी सी भी हिलफूल लगती है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना आपके एक लाइक से मुझे बहुत ही इंस्पिरेशन और बहुत ही मोटिवेशन मिल जाता है तो प्लीज आप लाइक कर देना इसे यूज करने के लिए आपको कुछ भी नहीं करना है मैं सिंपली आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा जिसे यूज करके काफी आप से आप इसे यूज कर सकते हो तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले मैं इस अप्लीकेशन को यूज करूँगा एक अप्लीकेशन सो तो उसअ प्लीकेशन का मैं डाउनलोड है लिंग डिक्रिप्शन पर प्रोवाइड कर दूँगा आप चाहित वहां से डामलोड कर सकते हो और अगर आप चाहते हूँ play store से directly download करना तो simply आपको जाना होगा play store पर यहाँ पर आपको search करना होगा app tiles तो app tiles search करने से आपको एप्लीकेशन देखने को मल जाएगा तो simply आपको इस application को download कर लेना है यह काफी अच्छा और काफी market में नया नया है यह application काफी अच्छी तरीके से work कर रहा है so simply आपको इस application को download कर लेना है download करने के बाद आपको simple setup कर लेना है इस setup करने में आपको पूरा मक्षन के तरह setup हो जाएगा आपको कुछ भी जनजट नहीं है setup करने के लिए इसलिए मैं setup process को skip कर दिया so यहाँ पर setup complete हो जाने के बाद आपको यहाँ पर काफी सारा applications के shortcut आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा आपको यहाँ पर 5 या 6 हो shortcut देखने को मिल जाएगा जैसे आप apps को add कर सकते हो 6 applications को add कर सकते हो अब अपने status bar पे जैसे मैं यहाँ पर first को यहाँ पर whatsapp select कर देता हूँ दूसरे को youtube और तीसरे को facebook और चार नंबर को मैंने chrome पे select कर दिया तो यहाँ पर select करने के बाद आप जितने भी application को चाते हो यहाँ पर select कर लेना select हो जाने के बाद आपको simply back पे जाना है and then home पे जाना है आने के बाद आपको simply status bar पे जाओगे तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा edit option तो यहाँ पर आपको simply edit button पे tap काना हुगा यहाँ आपको नीचे में देखने को मिल जाएगा आप scroll करके नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा app titles तो यहाँ पर app titles अगर आप App Titles 1 में आप WhatsApp को एड़ करे थे तो यहाप अपर आप इसे move करके यहाप पर hold करके आप move करके आप अपने status bar के अंदरी से लगा दो तो काफी अरम से add हो जाएगा तो आप देख सकते हो काफी अरम से add हो चुगा है मैंने चारे को चारो को यहाप पर add कर दिया तो की application मुझे काफी जदा पसंद आया मैं simply जब WhatsApp को यूज करता हूँ तो scroll करके फिर से मुझे WhatsApp पर जाना परता है और status bar से होने के करान मैं simply यहापर status bar को down करता हूँ and then one tap पर उसे access कर लेता हूँ तो काफी मेरा time भी save हो जाता है और उसे use करने के experience भी थोड़ा सा अलग मिल जाता है को इस तरीके का वीडियो और भी चाहिए तो मुझे comment कर देना और अगर आपको Xiaomi related content आपको पसंद है तो please मेरे channel को subscribe कर लो उसमें आपको Xiaomi related सारे के सारे tech news contents आपको देखने को मिल जाएगा इस वीडियो को देखने के लिए आपको बहुत बहुत धनिवाद आपका दिन शुब हो